Hello and welcome दोस्तों, बात करेंगे I T बीस के E T F के बारे में। तो channel पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो channel को सब्सक्राइब और बेल आइकन को हिट जरूर कर दीजिएगा, इससे आपको E T F और स्टॉक मार्केट से रिलेटेड अपडेट सबसे पहले मिलते रहेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए वापस से आते हैं अपने टॉपिक पे। तो आज I T sector में एक ज़बरदस्त तेज़ी हमें देखने को मिल रही है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं I T bees E T F जो कि I T sector को कवर करता है, और आज के दिन इसमें छत्तीस के लेवल हमें फाइनली देखने को मिल गए हैं। और तेज़ी की बात की जाए तो तीन पॉइंट एक दो परसेंट की बड़ी तेज़ी हमें देखने को मिल रही है और एक रुपये से ज़्यादा की तेज़ी दिखा चुका है ये E T F आज के दिन। तो शानदार तेज़ी, I T sector leading from the front. तो I T sector finally बहुत ही ज़बरदस्त तेज़ी आज के दिन दिखा दिया है। और बता दें पिछले कुछ साल का अगर आप चार्ट देखेंगे तो काफ़ी बड़ा ब्रेकआउट हमें आज के दिन कहीं ना कहीं हमें देखने को मिल रहा है। इस वाले लेवल पे हमें फंसता हुआ देखने को मिल रहा था पैंतीस से पैंतीस रुपये पचास पैसे के बीच में ही कई बार घूमता हुआ हमें देखने को मिल रहा था, बट फाइनली इस बार छत्तीस के लेवल हमें इसमें देखने को मिल गए हैं। तो ये बहुत ही दिनों बाद इतनी बड़ी तेज़ी दिखाया है। और छत्तीस के लेवल की बात की जाए तो जैसा कि अगर आप इसे पीछे देखेंगे तो छत्तीस के लेवल जो हमें लास्ट टाइम देखने को मिले थे वो अप्रैल दो हज़ार बाईस के आसपास देखने को मिले थे, जिसे बीते हुए लगभग डेढ़ से डेढ़ साल से ज़्यादा का टाइम हो चुका है। लगभग पौने दो साल बाद इस E T F ने छत्तीस के लेवल दिखाए हैं। तो एक शानदार चीज़ निकल के आ रही है सामने। और सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये जो हमें तेज़ी देखने को मिल रही है इसमें कौन से स्टॉक आज चले हैं, एक बार जल्दी से उन्हें भी देख लेते हैं। तो देख लेते हैं कैसा क्या इनके stocks जो है, इनका पोर्टफोलियो है कैसा आज परफॉर्म करता हुआ देखने को मिल रहा है। तो जैसा कि हमने कहा था, अगर I T बीस को एक बड़ा ब्रेकआउट दिखाना है या बड़ी तेज़ी दिखाना है और थर्टी सिक्स या उससे ऊपर के लेवल टच करने हैं तो इन्फोसिस और टी सी एस का चलना जरूरी है। तो फाइनली टी सी एस और इन्फोसिस ने आज अच्छा परफॉर्म दिखाया है और कहीं ना कहीं इनमें भी ब्रेकआउट हुआ है। इन्फोसिस में three point three one percent की तेज़ी देख सकते हैं, कितनी बड़ी तेज़ी, और टी सी एस में टू पॉइंट वन फोर की तेज़ी और S C L S C L take में three point two six percent की तेज़ी और टेक महिंद्रा में three point eight eight percent की तेज़ी, विप्रो में टू पॉइंट सिक्स परसेंट की तेज़ी, एल टी I Mindtree में थ्री पॉइंट फाइव वन और कॉर्फल्स में फाइव परसेंट से भी ज़्यादा की तेज़ी है और परसिस्टेंट सिस्टम में four point four six percent की तेज़ी। तो ज़बरदस्त तेज़ी हमें देखने को मिल रही है। एम्फेसिस में सात परसेंट की तेज़ी, एक ज़बरदस्त तेज़ी, और एल एन टी टेक्नोलॉजी में फोर परसेंट से भी ज़्यादा की तेज़ी। तो बारह के बारह स्टॉक में एक ज़बरदस्त रैली हमें आज के दिन देखने को मिली है और बारह के बारह स्टॉक हरे निशान में है। तो क्यों नहीं भागेगा I T sector, इतनी बड़ी तेज़ी देखने को हमें मिल रही है सभी stocks में। तो सबसे पहले बता देते हैं कि आज की तेज़ी की वजह क्या है, जो भारतीय शेयर बाजार इतनी तेज़ भाग रहा है और I T sector में इतनी बूम देखने को मिल रहा है आज के दिन, तो उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो कल देखिए फेड की मीटिंग थी और वहाँ पे इस बार भी जो ब्याज के दर हैं उसे सेम रखा गया है, कोई भी बढ़ोतरी नहीं की गई है। तो इस वजह से कहीं ना कहीं जो अमेरिकी बाजार थे कल रात में भागते हुए देखने को मिले, जिसमें कि आप देखेंगे तो उस न्यूज़ के बाद डाउ जोन्स में एक पॉइंट चार परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है और पाँच सौ पॉइंट्स ये भागता हुआ हमें कल देखने को मिला है। और उसके बाद नैस्डैक में भी हमें एक पॉइंट दो सात परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है और जिसका इम्पैक्ट हमें आज भारतीय शेयर बाज़ार में देखने को मिल रहा है, खास करके I T sector में। तो ये पूरा आप पढ़ सकते हैं, आपके सामने लिखा हुआ है और बाकी की डिटेल्स आप नीचे भी पढ़ सकते हैं स्क्रीन पॉज करके। तो कहने का मतलब है आज सारे इंडेक्स हमें अच्छी खासी तेज़ी में देखने को मिल रहे हैं, खासकर I T sector में एक ज़बरदस्त उछाल देखने को मिला है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि अब इसमें आगे आने वाले टाइम में क्या कुछ देखने को मिल सकता है I T बीस में। तो फाइनली पिछला जो इसका लेवल था वो तो ब्रेक होता हुआ हमें देखने को मिल गया है, जो कि पैंतीस रुपये पचास पैसे के आसपास था। फाइनली वहाँ से तो हमें ब्रेक होता हुआ देखने को मिल गया है लेवल। तो अब जो इसका नया टारगेट निकल के आ रहा है, जो कि आने वाले टाइम में उम्मीद जताई जा सकती है कि यहाँ पे हमें थर्टी सेवन पॉइंट फोर के या फाइव के भी लेवल देखने को मिल सकते हैं आने वाले टाइम में, क्योंकि जिस तरह इंडियन स्टॉक मार्केट भाग रहा है कोई बड़ी बात नहीं है कि आने वाले टाइम में इसमें सैंतीस क्या चालीस के भी लेवल देखने को मिल सकते हैं, बट वो कब देखने को मिलेगा वो एग्जैक्ट कहना मुश्किल होगा। तो अब आ जाते हैं वापस से I T बीस पे। तो देखिए इस समय जैसा कि I T sector क्या इंडियन स्टॉक मार्केट जिस तरह परफॉर्म कर रहा है तो कुछ भी कह पाना बहुत ही मुश्किल है। रोज़ नए पे नए हाई पे नए हाई लग रहे हैं, फिर चाहे वो बैंक निफ्टी हो या फिर I T sector हो या फिर निफ्टी फिफ्टी हो। तो ऐसे में कहना बहुत मुश्किल होगा कि आपको आने वाले टाइम में कैसी स्ट्रेटजी रखनी है। बस आपको इस समय ख्याल ये रखना है कि आपके पास कम से कम दो डीमैट अकाउंट होने चाहिए, जिसमें आप दो तरह की पोजीशन रखें। कोशिश करिए एक में आप शॉर्ट टर्म पोजीशन लें यानी स्विंग ट्रेडिंग के लिए, और एक में कोशिश करिए आप लॉन्ग टर्म पोजीशन लीजिए। तो इससे आप दोनों तरह की तेज़ी पकड़ पाएंगे। जो बीच में ऊपर नीचे होती है मार्केट उसमें आप स्विंग कर पाएंगे, और जो बीच में और जो टाइम के साथ आपको निफ्टी फिफ्टी और या बैंक निफ्टी या फिर और भी जितने इंडेक्स हैं वो आपको टाइम के साथ जो लगातार भागते हुए देखने को मिल रहे हैं, तो वो बड़ी तेज़ी भी आप कैच कर पाएंगे अगर आप दो तरह का पोर्टफोलियो मेंटेन करते हुए चलेंगे। तो कोशिश करिए अगर आप स्टॉक मार्केट में या ई टी एफ में किसी भी तरह से निवेश करते हैं तो दो तरह का पोर्टफोलियो इस समय मेंटेन करते हुए चलिए, एक शॉर्ट टर्म यानी स्विंग ट्रेडिंग वाला और एक लॉन्ग टर्म पोजीशन वाला भी रखिए साइड में, जिससे आप बड़ी तेज़ी, क्योंकि बड़ी तेज़ी आप एज आ रिटेल इन्वेस्टर क्या करता है ना कि बड़ी तेज़ी वो पकड़ नहीं पाता है, वो प्रॉफिट पहले ही बुक कर लेता है। तो एक पोर्टफोलियो वो भी रखिए साथ में जिसमें आपको बड़ा रिटर्न मिल पाए, और लॉन्ग पोजीशन भी रखना ज़रूरी है। तो भारत का जो अर्थव्यवस्था है ऐसी कि लॉन्ग टर्म में अच्छे खासे हमें रिटर्न देखने को मिल ही रहे हैं, तो लॉन्ग टर्म पोजीशन रखना भी बहुत ज़रूरी है। तो ऐसे में आप दोनों तरह की जो तेज़ी है पकड़ पाएंगे, शॉर्ट वाली भी लॉन्ग वाली भी। तो अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो जल्दी से डीमैट अकाउंट खुला लीजिए।
आपको ग्रो, जीरोधा, Upstox तीनों की लिंक मिल जाएगी कमेंट बॉक्स में पिन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप चाहें तो वहाँ से किसी में भी अपना डीमैट अकाउंट खुला सकते हैं। एटलीस्ट आपके पास दो डीमैट अकाउंट होने चाहिए, ऐसे में आप हर तरह की तेज़ी पकड़ पाएंगे। तो दोस्तों ये था IT sector और स्टॉक मार्केट के बारे में अपडेट। I hope दोस्तों वीडियो आपको समझ में और पसंद दोनों आई होगी। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep learning and be discipline.